सच में आज मैं इतनी खुश हूँ क्योंकि मेरे लिए इतनी बड़ी Good News है, बहुत ज़्यादा। मुझे पता है रोना आ रहा है। और मैं कैसे भगवान का शुक्रिया अदा करूँ, मुझे खुद समझ में नहीं आ रहा, बस मुझे रोना आ रहा है। सबसे पहले मैंने अनिल को फ़ोन लगाया, उसके बाद मैंने सोचा कि मैं आप लोग के साथ भी शेयर पता है इतनी बड़ी Good News, पता है मैं कल भी बोल रही थी अनिल से, मैं डेली बोल रही थी कि भगवान कोई चमत्कार कर दो, कोई चमत्कार कर दो, मैं तो आपकी इतनी पूजा करती हूँ, कोई चमत्कार कर दो। और सच में उन्होंने चमत्कार कर दिया। सच में यार, मतलब इतनी बड़ी Good News. मैंने अनिल को फ़ोन लगाया और मैं मैंने अनिल को बोला कि सुन रहे हो, बहुत बड़ी Good News है। रोने लगी यार, मतलब। आज फिर से पार्सल आया है लड्डू के लिए, मैंने कपड़े मंगाए थे। आ जाओ भैया।
Good morning everyone, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि आज मैंने बहुत सारी चीज़ें अपनी वीडियो में आप लोग के साथ शेयर करी हुई हैं। छोटी छोटी क्लिप हैं जो कि लड्डू की हैं। तो बहुत सारे लोग मुझसे बोलते हैं कि लड्डू की शैतानी शेयर किया कीजिए, वो क्या करता है। थोड़ी थोड़ी क्लिप मैंने शूट करी हुई है, तो वही मैं शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर लड्डू के कांड आप लोग देख लीजिए, सारे दिन मुझे ऐसे ही तंग करता है। कल दीदी से मंगाई हुई थी मेथी, तो मेथी ज़्यादा थी नहीं इतनी, क्योंकि जब मैंने साफ़ करी थी थोड़ी सी रह गई थी, तो मैंने सोचा कि सब्ज़ी तो बन नहीं पाएगी, चलो मेथी की पूड़ी बनाते हैं। इतनी टेस्टी बनी थी ना, बहुत ज़्यादा। मेरी तबीयत सही नहीं थी तो मैंने दही के साथ नहीं खाई, इन्होंने दही और आलू की सूखी सब्ज़ी और अचार के साथ इतनी टेस्टी लग रही थी, बहुत ज़्यादा। और यहाँ पर टेबल और दोनों टेबलों के बीच में गैप है ना, उसमें ये छुप गया था और हम सारे घर में इसको देख रहे थे, मिल भी नहीं रहा था। मैं तो बहुत टेंशन में आ गई थी और बोल भी नहीं रहा था। तो ऐसे ऐसे कांड करता है ये घर में, सच बता रही हूँ मैं, बहुत दुखी करता है हमें, बहुत ज़्यादा। अकेली हूँ इसलिए मुझे थोड़ी और ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। बहुत सारे लोग होते हैं, एक दो तो इतनी नहीं आती है क्योंकि बच्चे खेलते रहते हैं। और इसकी शैतानी आप लोग खुद देख लीजिए, ये क्या क्या कांड करता है।
बोलते हैं ना कि लड्डू बहुत सीधा बच्चा है, बहुत सीधा बच्चा है, देखो ये क्या क्या कांड करता है चौबीस घंटे का, तो मैं बता नहीं सकती ना। जब कोई घर पे आता है उनके साथ अच्छे से खेलता है, जब लेकिन अकेला रहता है ना तब देखो क्या कांड करता है। देखो प्रोटेक्टर निकाल दिया, बेडशीट निकाल दिया, लड्डू डोंट डू दिस. देखो पागल समझ रहा है मुझे। सही कर दो उसको, सही कर दो बेबी, ओके। किची कर दो मम्मा को, ऐसे सॉरी बोल दो मम्मा को, गंदे काम करे ना तुमने, सॉरी बोल दो, बोल दो सॉरी। इतना कमज़ोर हो गया, इसको फीवर आ रहा था, इसके दांत निकल रहे थे ना, इसलिए तो हम इसको अब की बार डॉक्टर पे नहीं लेके गए, दवाइयों से ही ठीक हो गया। अभी थोड़ा बहुत खांसी है इसको, तो उसकी दवाई हम दे रहे हैं। लड्डू नो, इतना काम बढ़ाता है ना। ये ले लो, चलो बलून ले लो।
ले लो। कल बलून से खेल रहा था, अचानक से बलून फूट गया, इतना ज़ोर से डर गया ये, मैंने बोला कोई बात नहीं। खेल लो बेटा, मम्मा के साथ खेलेंगे, लाओ उसको जल्दी से। लाओ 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 अले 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 अले। अले अले। लड्डू, बोलो पैसा पैसा, बोलो पैसा बोलो पैसा बोलो पैसा पैसा बोलो। गई। और मैं नहा धो ली हूँ, पूजा वगैरह हो चुकी है, अभी जा रही हूँ मैं किचन में लंच बनाने के लिए और आज लंच में बनाने जा रही हूँ मैं बैगन आलू की सब्ज़ी, क्योंकि बहुत टाइम हो गया। और बैगन के आलू की सब्ज़ी ना गरम गरम रोटी गरम गरम सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। बैगन आलू की सब्ज़ी तो ना गरम गरम हो, ठंडी रोटी हो, उससे भी अच्छी लगती है, बट गरम रोटी के साथ, कुरकुरी रोटी के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। चलिए अब चलते हैं हम लोग किचन में, इनका आ गया आई मैं किचन में और देखो इसने फिर कांड करने में लग गया ये। देखो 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 देखो, रख दो लड्डू, डायपर रख दो। गुड बॉय। जहाँ से लिया था ना वहीं रखो, वहाँ से लिया था ना वहीं रखो। भगवान जी की जय जय कर लो, चलो। हाँ कर लो, भगवान जी की जय जय नहीं करी आज तुमने, जाओ जाओ जय जय कर लो भगवान जी की। चलो जय जय करेंगे, कर लो भगवान जी की जय जय, कर लो जय जय कर लो, कर लो जय जय। ओ भैया कैसे करते हुए भी जय जय, ऐसे देखो, ऐसे लगा लो सिर से। ओ ओ हो जय जय कर लो, कर लो और अच्छे से कर लो जय जय। पैर चुलो भगवान की, डांस कर लो, चलो डांस कर लो, डांस कर लो।
इसको मैं डांस करवाऊँगा।
हे एवरीवन, गुड आफ्टरनून। सब्जी मैंने बना ली है और अभी हम आटा लगा दिया है और रोटी बनाऊंगी जाके। इनको कुछ काम था तो मैंने सोचा चलो मैं भी चलती हूँ आपके साथ थोड़ा, क्योंकि इनके पैर में थोड़ा वो है ना, तो इन्होंने बोला चलो तुम भी चलो। तो लक्ष्य का कल एग्जाम है तो लक्ष्य को छोड़ के आए हैं और आज मैं लड्डू और लड्डू के पापा आए हुए हैं। ये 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 दो महीने से ज़्यादा हो गया और आज मेरे पतिदेव के हाथ की चाय, जो कि मैं ठंडी करके पीती हूँ, तो आप लोग ये मत सोचना, और मैं कटोरी में ही पीती हूँ। ये रहे बिस्किट जो कि मेरा बेटा दे के गया है मुझे ट्वेंटी ट्वेंटी। मैं कभी कभी खाती हूँ चाय के साथ। लाइट ऑफ है क्योंकि हमारा लड्डू सो रहा है यहाँ पे। ठीक है, तो अब मैं पीती हूँ चाय और एंजॉय करती हूँ। अब कोई ये मत बोलना क्योंकि दो महीने मैंने भी तो सेवा करी है ना, अभी वो थोड़ा बहुत चलने लगे तो उन्होंने बोला आज मैं तुम्हें चाय पिलाऊंगा जिससे तुम्हारा मूड सही हो जाएगा एकदम।
तो पतिदेव ने पिलाई मुझे चाय और मैंने उनके लिए बनाई भेल पूड़ी। तो उन्होंने इतनी टेस्टी चाय बनाई थी, बहुत अच्छी चाय बनाते हैं वो, बहुत टाइम बाद, क्योंकि दो महीने से तो कुछ भी नहीं बना रहे थे, तो बहुत अच्छा लगा। भेलपूरी मैंने उनको दे दी क्योंकि उनका ऑफिस वर्क चल रहा है, साथ में मीटिंग्स वगैरह। और यहाँ पे लड्डू को आप लोग देख सकते हो, इसको ये अपना स्कूटर बाथरूम में लेके जाना है डायरेक्ट। तो इसकी जो क्यूट क्यूट मूवमेंट्स है ना, कभी कभार अच्छे भी लगते हैं, कभी कभार मुझे गुस्सा भी आता है, क्योंकि मैं इतनी फ्रस्ट्रेटेड हो जाती हूँ ना बहुत ज़्यादा, घर के काम ये संभालो वो संभालो, ऊपर से ही बहुत तंग करता है। तो यहाँ पे इसके नाटक देख लो, और लक्ष्य के एग्ज़ाम चल रहे हैं तो मैं उसको थोड़ा सा पढ़ा रही थी यहाँ पे, और साथ में वो इतना वो हो रहा था, वो ये कह रहा था पढ़ाओ मत, मेरे साथ खेलने दो, बार बार बुलाने के लिए आ रहा था कि चलो चलो चलो, तो मैंने इसको डांट दिया था, फिर ये चला गया था। और आज बनाई हुई है मैंने इसकी चोटी, क्योंकि इसके बाल बड़े हो गए थे और जब ये छोटा था ना तब मुझे बहुत अच्छा लगता था, क्योंकि मैं इसकी चोटी बनाती थी और हेल्दी भी था। तो जब ये छोटा था तब इसकी वीडियो किस किस ने देखी है मुझे ज़रूर बताना। और ये न्यू वाला फ़ोन ना इसने तोड़ दिया था, तो ये सही होके आ गया था, तो फिर मैंने इसको दे दिया था। लेकिन अब मुझे डर लगा रहता है कि फिर से ना ये फेंक दे, तोड़ ना दे, बच्चा है। उसके बाद कुछ अर्जेंट काम आ गया था तो हम पति पत्नी दोनों निकल लिए। मैं जैसी थी वैसी ही चलती थी, क्योंकि मुझे ज़्यादा कहीं जाना नहीं था, गाड़ी में ही बैठना था। तो उसके बाद हमारे देवर आ गए, नेक्स्ट डे मॉर्निंग की क्लिप है, तो मैंने बनाई पोहा चाय, और सुबह उठ के मैंने नहा धो के पूजा वूजा सब कुछ कर ली थी। और यहाँ पे दोनों भाइयों को मैं दे देती हूँ, इनकी पंचायतें चलती रहेंगी। अभी हो रहा है इवनिंग का समय, मैंने थोड़ी थोड़ी सी क्लिप शूट करी है, प्रॉपर मैंने ब्लॉगिंग नहीं करी है। तो अभी मेरा दिल कर रहा था कोल्ड ड्रिंक पीने का, लेकिन मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी। मैंने लक्ष्य ने दोनों ने पी ली कोल्ड ड्रिंक, और उसके बाद मैंने एक घंटे बाद खा लिया था केला, तो मेरी हो गई तबीयत ख़राब, बहुत ज़्यादा गला कटने लगा था मेरा। और यहाँ पर देखो लड्डू की भी तबीयत ख़राब चल रही है, ऐसा नहीं है हमारे घर में थोड़ी थोड़ी सबकी तबीयत ख़राब चल रही है। इसने नमक की डब्बी पूरी फैला दी, मतलब नज़र हटी दुर्घटना घटी, यही कांड हो रहे हैं। इनकी मीटिंग्स चल रही थी, जैसे ही मीटिंग ख़त्म हुई ये थोड़ा चले गए थे, क्योंकि डॉक्टर ने वॉक करने के लिए बोला है और ये लैपटॉप तक पहुंच जाता है तो इसको लैपटॉप चलाना है, तो हमें हर चीज़ इससे ना बचा बचा के रखनी पड़ती है, चौबीस घंटे नज़र रखनी पड़ती है। और अभी हो रहा है रात का समय, मेरा मेरी तबीयत ख़राब थी, गला कट रहा था ना, तो मेरा खाना खाने का दिल नहीं कर रहा था, तो मैंने सबके लिए खाना बना दिया था और अपने लिए मैंने बनवाई मैगी। तो मैगी बनाई हुई है पतिदेव ने, खाना बनाया हुआ है मैंने। तो ये मत बोलना क्योंकि ऐसा चलता रहता है घर में पति पत्नियों में, बस इतना है फ़र्क है कि मैं शेयर कर देती हूँ, कुछ लोग शेयर नहीं करते। कुछ लोग तो इतने महान होते हैं कि सारा खाना भी पति से बनवा लेते हैं और दूसरों पे आके कमेंट करने लगते हैं। तो मैं उस टाइप में से नहीं हूँ, जो है वैसी ही हूँ मैं। नेक्स्ट डे मॉर्निंग का समय है, यहाँ पे आ गया है पार्सल, क्योंकि मैंने करी है शॉपिंग लड्डू के लिए।
ओटीपी चलो चलो ले चलो।
मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अब मैं जितनी भी शॉपिंग किया करूँगी ना आप लोगों के साथ जल्दी से शेयर कर दिया करूँगी, क्योंकि मुझे बहुत कमेंट आते कि दीदी आप शेयर नहीं करते हो, पहले शेयर करते थे।
चलो अंदर। चलो अंदर।
उसके बाद आ गया है ये मेरा पार्सल, ये है मेरी शॉपिंग और इसमें पाँच जोड़ी कपड़े हैं। आपको ऐसा लग रहा होगा, वो भी मैं जल्दी शेयर करूँगी। तो बस मैं इनको चेक करूँगी, ट्राई करूँगी कैसे क्या आए हैं, फिक्स आए हैं कि नहीं आए। सारे फिक्स थे बट एक मेरा थोड़ा सा टाइट लग रहा था मुझे। उसके बाद अभी इवनिंग का समय है, पतिदेव ने बोला बहुत टाइम हो गया, लक्ष्य भी बोल रहा था कि बर्गर बनाओ, तो आज बर्गर की तैयारी हो चुकी है। और पता है मैं फुल रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर भी नहीं कर पाती हूँ क्योंकि लड्डू है ना उसकी वजह से। तो यहाँ पर टिक्की बना रही हूँ, सारी चीज़ें एकदम तैयार हैं। और उसके बाद झटपट से मैंने बनाए बर्गर। सबसे पहले दिए मैंने लक्ष्य को, क्योंकि लक्ष्य भी घर में सबसे पहले खाता है। और जैसे ही मैं किचन में कर रही थी काम, और यहाँ पर लड्डू को देखो ये हटता ही नहीं है किचन में से, तो मुझे डर भी लगा रहता है कहीं जल ना जाए, क्योंकि बच्चों का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। तो हमारे घर में सबसे पहले लक्ष्य ही खाता है, उसके बाद हम दोनों खाते हैं। और इसको भी खाना है, देखो ये भी आगे पीछे घूमता रहता है। अभी नेक्स्ट डे मॉर्निंग का समय है, मैंने आज लड्डू को नहलाया है, तो मैं बना रही थी चोटी और वो उसके नखरे देख सकते हो आप कैसे मुंह बना रहा है। यार इतना कमज़ोर होता जा रहा है ना, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा, बट मैं क्या करूँ, मैं इतना ख्याल रखती हूँ फिर भी हो रहा है। अगेन फिर से पार्सल आ गया, क्योंकि अभी दो तीन दिन से पार्सल ही आ रहे हैं, क्योंकि मैंने इसकी शॉपिंग करी है ना, मैंने सोचा होली से पहले ही कर लेती हूँ। ऑफ़र भी चल रहा था और यहाँ से मैं कपड़े मंगाती हूँ ना, अच्छे कपड़े आते हैं और मैं ऑनलाइन ही कपड़े पहनाती हूँ लड्डू को, क्योंकि मैं ऑफलाइन में लेने गई थी तो ज़्यादा अच्छे कपड़े मुझे मिलते नहीं हैं, तो इस वजह से मैं ऑनलाइन ही ज़्यादा पसंद करती हूँ। लड्डू की हरकतें देख रहे हो, इस वाली वीडियो में ज़्यादातर आपको लड्डू की ही क्लिप देखने के लिए मिली होंगी। आगे मैंने कुछ शेयर किया है उसको ज़रूर देखना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना और कमेंट करके ज़रूर जाना।
हे एवरीवन, गुड मॉर्निंग। आज है मंडे और सुबह का समय है और सच में आज मैं इतनी खुश हूँ क्योंकि मेरे लिए इतनी बड़ी Good News है, बहुत ज़्यादा। मुझे पता है रोना आ रहा है क्योंकि पता है आज मैंने मशीन भी लगा दी थी, मंडे था, सुबह जल्दी उठी, लंच के लिए टिफ़िन बनाया और आज मंडे है तो मैं भगवान जी की पूजा करने के लिए गई थी। मैं कोशिश करती हूँ मंडे और सैटरडे तो जाऊँ और टाइम ले मिलता है तो मैं बीच में भी चली जाती हूँ। और मैं कैसे भगवान का शुक्रिया अदा करूँ मुझे खुद समझ में नहीं आ रहा, बस मुझे रोना आ रहा है। सबसे पहले मैंने अनिल को फ़ोन लगाया, उसके बाद मैंने सोचा कि मैं आप लोग के साथ भी शेयर करती हूँ। कपड़े वॉश हो चुके हैं, अभी और भी वॉश हो रहे हैं। आज कंबल वगैरह सब कुछ वॉश करूँगी मैं। और मुझे आज मार्केट भी जाना था, टाइम मिलेगा तो जाऊँगी, वरना थक जाऊँगी तो नहीं जाऊँगी। और आज मैं इतनी खुश हूँ, इतनी खुश हूँ कि मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकती, इतनी खुश हूँ मैं। और पता है आज सुबह मैं पूजा करके आई मंदिर पे, मैंने घर पे पूजा करी, दीदी अभी आई नहीं है, वो आ, आ ही रही होंगी, तो मैंने सोचा कि मशीन लगाई है ना तो बेडशीट वगैरह भी मैं चेंज कर देती हूँ क्योंकि बहुत दिन हो गए। पहले मैं सोच रही थी होली के बाद ही करूँगी, बट मैंने बोला नहीं होली के तो अभी दिन है, मतलब होली में अभी टाइम है। और पता है इतनी बड़ी Good News, पता है मैं कल भी बोल रही थी अनिल से, मैं डेली बोल रही थी कि भगवान कोई चमत्कार कर दो, कोई चमत्कार कर दो, मैं तो आपकी इतनी पूजा करती हूँ, कोई चमत्कार कर दो।
और सच में उन्होंने चमत्कार कर दिया। इतने दिनों से मैं परेशान थी, इतने दिनों से मैं परेशान थी, मेरे दिमाग से वो चीज़ नहीं निकल रही थी और फाइनली वो चीज़ मिल गई, मेरा चश्मा मिल गया यार। साढ़े तीन हज़ार रुपये बहुत होते हैं और दूसरी बात मैंने उसको एक दिन भी यूज़ नहीं किया था और मैंने सोचा था वो फेंक दिया क्योंकि मैंने सारे डब्बे वगैरह फेंक दिए थे उसके और मुझे भी ऐसा दिमाग में था कि मैंने फेंक दिया है और पता है मैंने फेंका नहीं था, पता नहीं क्या हुआ है, कैसे चमत्कार हुआ मुझे नहीं पता। मेरे दिमाग में यही था कि मैंने कवर फेंका है और मैंने उसमें चेक नहीं किया, मैंने फेंक दिया। पता है वो कहाँ मिला? मैं मैं इनसे कल भी बोल रही थी, मैं भगवान जी, मेरे हनुमान जी, मेरे भगवान जी, मैं आपकी इतनी पूजा करती हूँ, प्लीज़ मतलब मेरा चश्मा मिल जाए, कोई चमत्कार कर दो। मैंने सब जगह देख ली थी, कल मैंने अपना कबर्ड भी सेट किया, कपड़े निकाल निकाल के रात को तो भी नहीं मिला था, आज कहाँ मिला पता है? और पता उस दिन भी मैंने सारी जगह देखी, उस दिन नहीं था यहाँ पर मैंने पूरी एकदम अच्छे से देखी, यहाँ पर नहीं था। और आज क्या हुआ, मैंने सोचा कि चलो मैं मशीन लगाई है, दीदी आने से पहले सफ़ाई कर लेती हूँ थोड़ी सी यहाँ पे। तो जैसे ही मैंने इसको हटाया और उधर हाथ डाला मैंने बीच में, उधर चश्मा था, मैं आपको दिखाती हूँ, देखो। जै, जॉन जैकॉब्स के हैं मेरे चश्मे, जैसे कि मैंने आपको दिखाया, मैंने आपको ये वाला चश्मा दिखाया नहीं था कि तो मैं आपको दिखाती हूँ। और जैसे ही मैंने खोला, मेरी आँखें खुली की खुली रह गई और मेरी आँखों से आँसू नहीं रुक रहे थे। Thank you भगवान जी, सच में भगवान जी मेरे साथ हैं। <laughs> देखो ये रहा, ये था वो चश्मा जो कि मैंने रखा हुआ था। मैं इसको डेली में यूज़ नहीं करूँगी, मैंने सोचा था आने जाने के लिए यूज़ करूँगी। Thank you भगवान जी, thank you. मुझे तो लग रहा है कि उन्होंने ही चमत्कार किया है सच में यार। मतलब इतनी बड़ी Good News. मैंने अनिल को फ़ोन लगाया और मैं, मैंने अनिल को बोला कि सुन रहे हो, बहुत बड़ी Good News है। इन्होंने बोला क्या हुआ, चश्मा मिल गया? मैंने बोला हाँ, और मैं रोने लगी यार। मतलब जिस दिन मैंने देखा मुझे नहीं मिला, मुझे लगा मैंने फेंक दिया है। मैंने कचड़े वाले से भी पूछा, और जब भी चश्मा की बात चलती थी तो मैं बहुत रोती थी, बहुत ज़्यादा, क्योंकि मैंने यार ये एक बार भी नहीं लगाया। सोचो कि जब आपने एक टाइम भी यूज नहीं किया हो और ऐसे आप अपनी गलती से फेंक दो तो चमत्कार ही हुआ है सच में यार। Thank you so much. मेरे साथ तो भगवान है, मुझे नहीं पता। तो मुझे लगा कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था कि मेरा चश्मा मैंने फेंक दिया है और मैं बहुत रो रही थी और वो चश्मा मिल गया, इसलिए मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है कि मेरा चश्मा मिल गया है। और मैं अपनी फीलिंग्स आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर सकती, शब्दों में बयान नहीं कर सकती। मैं डेली टेंशन में रहती थी कि भगवान ये क्या हो गया, क्या हो गया। मैं कल भी बोल रही थी कि चश्मा तो गया, मैंने फेंक दिया, लेकिन क्या पता भगवान जी चमत्कार दिखा दे, मिल जाए। और सच में उन्होंने चमत्कार दिखाया, क्योंकि मुझे अभी भी याद है कि मैंने वो अंदर सारे, सारी चीज़ें फेंक दी थी। मुझे याद ही नहीं है मैंने कब निकाला है ये, मुझे बिल्कुल भी याद नहीं है। और इसका कवर मैं आपको दिखाती हूँ, जो पहले कवर था ना मैं वो दिखाती हूँ, इसलिए और विश्वास हो गया, मैंने फेंक दिया। देखो ये कवर रखा है, देखो ये कवर है, ये ये ठीक है। तो ये कवर एकदम खाली है, तो मैंने सोचा ये खाली है ही, और बॉक्स मैंने फेंक दिया तो उसी में रखा होगा। सच में यार, thank you, thank you भगवान जी। और आप लोगों के साथ भी ऐसा कभी कुछ हुआ है क्या? मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। मेरे साथ बहुत सारी चीज़ें हुई हैं, टाइम आने पे मैं शेयर करूँगी। Thank you, thank you so much, thank you so much भगवान जी। मेरे पास शब्द नहीं है। चलो वीडियो काफ़ी लेंथी हो गया, बट मुझे यही Good News आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। और अगर ये वीडियो लेंथी नहीं होगा तो मैं इस वीडियो में आपको शेयर कर दूंगी कि अनिल ने मुझे क्या गिफ्ट दिया है, जो मुझे गोल्ड गिफ्ट दिया है ना अनिल ने वो, या फिर नेक्स्ट वीडियो में कर दूंगी पक्का, क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा है ना, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा बिजी हूँ, बहुत ही ज़्यादा। चलो आज <laughs> मुझे यकीन ही नहीं हो रहा।
आज फिर से पार्सल आया है लड्डू के लिए, मैंने कपड़े मंगाए थे। आ जाओ भैया।